नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। दोस्तों, आज हमारी कंप्यूटर की दूसरी क्लास है और हमने कंप्यूटर की एक क्लास जो है आपको अपलोड करा दी है, जिसका पर्पज़ है कि जितने भी हमारे वनडे एग्ज़ाम होते हैं उसमें दो या तीन नंबर या चार नंबर या हद पाँच नंबर का कंप्यूटर जो है आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो स्टैटिक के रूप में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो थ्योरिकली भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो स्टेटमेंट के रूप में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उन सभी की टेंशन अब ख़त्म है। आप इन क्लासों को देखें और सभी क्वेश्चन बनाइए जो अभी तक एग्जाम में आ रखे हैं उनको भी, और जो भविष्य में आने वाले हैं उनकी संभावना जिनकी है उनको भी इन सब बाद में मैच कर लेना, क्योंकि ये क्लास है ऐसी क्लास है जो आपके लिए बुलेट पॉइंट का काम करेंगे और आपकी परीक्षा में तैयारी को चार चांद लगा देंगी। और इसी को सोचकर हमने इनके क्लासों को आपका वीडियो क्लास से पहले ही आपको अपलोड करा रहे हैं, क्योंकि UP triple S C VDO re exam content कराने की जो डेट है वह छब्बीस और सत्ताईस जून निर्धारित की गई है, जिसमें पाँच नंबर का जो है करंट सॉरी कंप्यूटर पूछा जाता है, जिसमें एक दो क्वेश्चन कंप्यूटर के करंट से पूछा जाता है, जैसे साइंस एंड टेक कहते हैं, ठीक है, और चार क्वेश्चन जो है हमारे बेसिक पूछे जाते हैं, जो बेसिक कंप्यूटर कोर्स होता है उसी से। और हम कोशिश करेंगे तीन से चार क्लास में पूरे कंप्यूटर कोर्सेज का निचोड़ आपको बताने के लिए। तो हमने एक क्लास आपको करा दी है और वह क्लास क्या कराई है, हमने कंप्यूटर का परिचय आपको बताया है। कंप्यूटर तीन प्रकार से कंप्यूटर को वर्गीकृत किया जाता है। एक तो किया जाता है पीढ़ी के आधार पर, और कंप्यूटर की पांच पीढ़ी हो चुकी है, प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी और पंचम पीढ़ी। अब प्रथम पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग होता था, द्वितीय पीढ़ी में ट्रांजिस्टर का प्रयोग होता था, तृतीय पीढ़ी में इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का प्रयोग होता था, और चौथी जो पीढ़ी होती थी उसमें माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया जा, किया जा, जा रहा है, और पंचम पीढ़ी जो है उसमें एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग किया जा रहा है। इस आधार को हमने कल समझाया है, ठीक। फिर हमने तकनीक के आधार पर कंप्यूटर तीन प्रकार के होते हैं, डिजिटल कंप्यूटर, एनालॉग कंप्यूटर और आपका डिजिटल, एनालॉग और हाइब्रिड कंप्यूटर जो होते हैं, सबके इन दोनों के तीनों के बारे में बता दिया है। फिर क्षमता के आधार पर जो होते हैं कंप्यूटर चार प्रकार के होते हैं, जैसे सुपर कंप्यूटर हो गया, मेन फ्रेम कंप्यूटर हो गया, आपका मिनी कंप्यूटर हो गया और माइक्रो कंप्यूटर हो गया। इन सब की बात करने के बावजूद हमने एक क्लास में पूरा निचोड़ जो है इनका दिया है, और आप आसानी से जो है डाटा क्या होता है, डाटा प्रोसेस कैसा होता है, प्रोसेसिंग क्या होती है, ठीक है, संचरण क्या होता है, निर्गमन क्या होता है, टोटल हमने जो बात आपकी उस क्लास में दी है। अगर आपने वह क्लास नहीं देखी है तो पहले वो क्लास देखें, उसके बाद इस क्लास को देखेंगे तो और बेहतर ढंग से समझ में आ जाएगा। और हम इस, उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप चाहो तो इस क्लास के बाद या इस क्लास से पहले भी उसको देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो शुरू करते हैं आज की क्लास जो है। आज कल हमने बताया था कि सारी क्लास होने के बाद कल जो हमारी क्लास रह गई थी वह थी भाषा, ठीक है। और अब हम जो बात करने वाले हैं लैंग्वेज, लैंग्वेजेस ऑफ कंप्यूटर की बात कर सकते हैं, यानी कंप्यूटर की भाषा के ऊपर हम बात करने वाले हैं। और आज की क्लास जो है ना बहुत यूनिक क्लास हो सकती है, ऐसी क्लास हो सकती है कि जो आज तक आपने ऐसी क्लास नहीं पढ़ी होगी, इतनी बेसिक तरीके से समझकर और आसान वे में, बिल्कुल बिल्कुल क्रेजी फ्लो रहेगा हमारा, क्रेजी बिल्कुल। क्या मतलब, आप लोगों को बिल्कुल सीधी और सरल भाषा में, नो टेक्निकल लैंग्वेज, ठीक है, यानी किसी भी तकनीकी भाषा का प्रयोग नहीं किया जाएगा। कोशिश की जाएगी आपको सरल और सिंपल भाषा में बताने की, जिससे कि आप अपने एग्जाम में अच्छे से क्वेश्चन बना सकते हैं।
ठीक है, कल भी हमारी क्लास पूरी एक घंटे की होने वाली थी, परंतु गर्मी ज़्यादा थी, जिसके कारण पंखे का प्रयोग इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि माइक में आवाज़ आती है, फिर आपको स्पष्ट आवाज़ नहीं आती। फिर भी हम तपन करके, मेहनत करके आपके साथ लगे हुए हैं। ठीक है, ये हमारी हमारी मेहनत नहीं, ये हमारी तपस्या है जो आपके काम आएगी। ठीक है, हम चाहते हैं कि हमारे वजह से अगर किसी का सिलेक्शन होता है तो वो हमारी क्या है, मेहनत या परेशानी नहीं है, क्योंकि वो हमारी एक, हम खुशनसीब हैं कि हम आपके लिए इतना कुछ कर पा रहे हैं। तो दोस्तों, जो चैनल पर बने हुए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आपका कुछ जाने वाला तो है नहीं, परंतु हाँ इतना बहुत है कि आपको बहुत कुछ मिल सकता है। ठीक है, क्यों मिल सकता है? क्योंकि कोई ऐसी बात, एक दो बात जो शायद आपके सिलेक्शन में मेरे मेरे द्वारा हेल्प कर सकती है। ठीक है, ऐसा नहीं कह सकता कि मेरे द्वारा ही आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की क्लास क्या है हमारी, लैंग्वेजेस ऑफ कंप्यूटर। और कंप्यूटर की भाषा की अगर हम बात करें तो देखिए, कंप्यूटर को भाषा जो है निम्न दो भागों में बांटा गया है। एक तो आपकी निम्न स्तरीय भाषा, ये हमारा केवल क्विक रिवीजन है, ना कि हम कंप्यूटर क्लास ले रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आप इन्हीं क्लासों से जो है आप ट्रिपल सी का डिप्लोमा प्राप्त कर सकते हो इसी से ओ लेवल, ऐसा कुछ नहीं है। ये केवल आपकी कंपटीशन बेसिस क्लासें हैं। ठीक है, जैसे आपकी यूपी पीसीएल में, यूपी पीसीएल में कंप्यूटर आता है उसके लिए ठीक है, यूपी पीसीएस में कंप्यूटर आता है उसके लिए ठीक है। तो जो भी बंडे एग्जाम होते हैं उनके लिए भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो देखिए, निम्न स्तरीय भाषा, ठीक है, और दूसरी होती है उच्च स्तरीय भाषा। ये दो ही प्रकार की भाषा होती है कंप्यूटर में, एक निम्न स्तरीय भाषा और एक उच्च स्तरीय भाषा। निम्न स्तरीय भाषाओं को हम दो तरीके से बांटते हैं, एक तो मशीनी भाषा और असेंबली भाषा। ठीक है, मशीनी भाषा जो होती है कंप्यूटर की मशीनी भाषा खुद की भाषा होती है। कंप्यूटर जो समझता है वो मशीनी भाषा समझता है। ठीक है, कंप्यूटर जो है मशीनी भाषा समझता है, उसमें जितनी भाषा और होती है वो हम केवल शब्दकोश उसमें ऐड करते हैं। मान लीजिए आप गूगल पे कोई चीज़ अगर सर्च कर रहे हैं तो उसमें वो जो सर्च होगी तो पहले वो किसके द्वारा, कंपाइलर के द्वारा, असेंबलर के द्वारा या इंटरप्रेटर के द्वारा, ये तीनों जो होते हैं अनुवादक होते हैं भाषा के, ये तीनों क्या होते हैं, अनुवादक होते हैं। और इनके द्वारा जो है वो उच्च भाषा होगी तो उच्च को निम्न में, निम्न भाषा होगी तो निम्न को उच्च में, सब सीख जाएंगे, टेंशन ना लो, इनकी भी जिक्र करेंगे अभी। तो मशीनी भाषा पहले समझते हैं, मशीनी भाषा क्या होती है। तो ये कंप्यूटर, ये एकमात्र ऐसी भाषा होती है जिसे कंप्यूटर सीधा समझता है, यानी कि एक मशीनी भाषा एक ऐसी भाषा होती है जो सबसे पहली और सबसे प्रारंभिक भाषा इसी को कहते हैं मशीनी भाषा को। और यही मशीनी भाषा एक ऐसी भाषा होती है जिसको कंप्यूटर पूरे सीधे तरीके से समझ सकता है। कंप्यूटर इसी लैंग्वेज को समझता है, इसके बाद किसी लैंग्वेज को समझता नहीं है, और सभी लैंग्वेजों का जो है अनुवाद करके जब कंप्यूटर में जाता है, यानी मशीनी भाषा में ही होकर और सारी भाषा जाती हैं। केवल ये एक ऐसी भाषा है जिसको सीधे समझ सकता है। जैसे हमने एक दो तीन ऐसे इस तरीके से अगर हमने एंटर किया तो उस भाषा को कंप्यूटर आसानी से समझ लेता है। और उसी भाषा में हम और भी भाषा जो है हमारी जो है मशीनी भाषा में ही कन्वर्ट होकर जाती है। चलिए सोच आप, हम बताते हैं क्या है। ये हेक्सा डेसिमल में लिखी जाती है, हेक्सा डेसिमल में लिखी जाती है। कंप्यूटर की सीधी, कंप्यूटर की सीधे समझ में आती है, हेक्सा डेसिमल में लिखी जाती है और बाइनरी नंबर से दर्शाई जाती है जीरो और एक से।
ठीक है। ये बाइनरी नंबर जो होता है हमारा, ये जीरो और एक, ये विद्युत के सिग्नलों को बताता है। यानी कि जहाँ पर जीरो आएगा तो जीरो का मतलब होता है, जीरो का मतलब यहाँ पर होता है कि विद्युत सिग्नलों की अनुप-, अनुपस्थिति, विद्युत सिग्नलों की कंप्यूटर में अनुपस्थिति जीरो होती है। और एक जो होता है वो कंप्यूटर में विद्युत सिग्नल के उपस्थिति को दर्शाता है एक। तो क्वेश्चन आ सकता है कंप्यूटर में विद्युत के सिग्नलों की उपस्थिति को कौन सा बाइनरी बताता है, तो एक। और कौन सा सिग्नलों की उपस्थिति को नहीं बताता है, तो वो बताता है, नहीं बताता है जीरो। तो ये इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। सबसे पहली भाषा होती है मशीनी भाषा, कंप्यूटर को सीधे समझ में आती है, कंप्यूटर के सीधे समझ में आती है, हेक्साडेसिमल में लिखी जाती है, बाइनरी नंबर से दर्शाई जाती है, जीरो विद्युत सिग्नलों को की अनुपस्थिति को बताता है, जबकि एक विद्युत सिग्नलों की उपस्थिति को बताता है। तो बेटा इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। उसके बाद जैसे जैसे कंप्यूटर का विकास हुआ, ये पहली पीढ़ी की है, ऐसा कह सकते हैं प्रथम पीढ़ी की भाषा, प्रति पीढ़ी की भाषा, यानी कि कंप्यूटर पांच पीढ़ियों में कन्वर्ट है, तो उसमें प्रथम पीढ़ी में जो भाषा थी, जो पहला कंप्यूटर बना था हमारा, ठीक है, एनियक और एनियक और आपका एक आपका होता है डीवेक, ठीक है। तो ये जो वहाँ कंप्यूटर थे हमारे, उनमें सीधी इन भाषाओं का प्रयोग होता था। जैसे जैसे कंप्यूटर का विकास हुआ, दूसरी पीढ़ी में आए हम, दूसरी पीढ़ी में छप्पन के बाद में आए हम, कब आए? पहली पीढ़ी 1940 से 1956 तक, जैसे ही 1956 से हम उन्नीस सौ तिरसठ तक आए हैं, तो उसमें हमने असेंबली भाषा का प्रयोग करना शुरू किया, क्योंकि इस भाषा से हमारा अब काम चल नहीं रहा था, ठीक है। जैसे जैसे डेवलप हो रहे हैं, ऐसे ऐसे भाषाओं को हम आगे करेंगे। क्या हुआ, दूसरी पीढ़ी की भाषा है, ठीक है, और जो भी हमारी मशीनी भाषा के नंबर थे, जो भी हमारी मशीनी भाषा के नंबर थे जीरो और एक, उनके स्थान पर, उनके स्थान पर क्या प्रयोग होने लगा, उनको समझने के लिए अंग्रेजी शब्दों का प्रयोग और नाम और संकेतों का प्रयोग वहाँ पर होने लगा। यानी कि इन नंबरों के स्थान पर अंग्रेजी शब्दों का और नामों और संकेतों का जो है प्रयोग होने लगा। यानी कि क्या हुआ कि अब ट्रांसलेटरों की जरूरत पड़ी, ट्रांसलेटर की जरूरत पड़ी, तब यहाँ एक क्वेश्चन आता है कि असेंबलर क्या काम करता है, तो असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है। असेंबलर एक अनुवादक होता है, भाषा का अनुवादक या ट्रांसलेटर होता है, वो क्या काम करता है, असेंबली भाषा को किसमें कन्वर्ट करता है, मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है दोस्तों। तो यही बात है कि जब हमारे पास दूसरी पीढ़ी की भाषा आई और कौन सी आई, असेंबली भाषा आई, तो अंग्रेजी शब्द और नाम और संकेत ये हमने ऐड करने शुरू कर दिया कंप्यूटर में। अब कंप्यूटर इसको कैसे समझेगा, उसके लिए किसी ना किसी ट्रांसलेटर की जरूरत होगी। जैसा मान के चलिए अंग्रेज लोग हमारे यहाँ आए, इंडिया में आए, आगरा देखा, आगरा में ताजमहल की बात करी, तो ताजमहल की उनकी भाषा को हमारे बीच में और हमारी भाषा को उनके बीच, बीच में कम्युनिकेशन, संप्रेषण कौन करेगा, संप्रेषण कौन करेगा, वार्तालाप कौन कराएगा, ट्रांसलेटर, ठीक है, कौन कराएगा, ट्रांसलेटर। तो इसी तरीके से हमें नीड तो होने लगी अंग्रेजी शब्दों की, नामों की, संकेतों की, मैं कंप्यूटर इनको समझ नहीं रहा। तो कंप्यूटर के अंदर सीपीयू में क्या होता है, एक होता है आपका अनुवादक, जिसको हम कहते हैं कंपाइल असेंबलर इस टाइम। तो वो क्या काम करता है, इस भाषा को उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, मशीनी भाषा में कन्वर्ट करना शुरू कर दिया। ठीक है, तो अब जिस जिस भाषा की, जैसे मान के चलिए मैंने लिखा गूगल, मैंने लिखा एंटर करा गूगल पर सरकारी रिजल्ट, मैंने क्या एंटर करा सरकारी रिजल्ट, तो कंप्यूटर को समझ में नहीं आता है सरकारी रिजल्ट क्या होता है। कंप्यूटर के अंदर जो कंपाइलर होगा, कंप्यूटर के अंदर जो कंपाइलर सॉरी जो असेंबलर होगा, ठीक है, कंप्यूटर के अंदर जो अनुवादक होगा, ट्रांसलेटर होगा, वो उसे किसमें कन्वर्ट करेगा, मशीनी कोड भाषा में करेगा। कंप्यूटर को बताएगा कि उप, उपयोगकर्ता जो है ये चीज़ मांग रहा है, कंप्यूटर उस चीज़ की खोज अपनी भाषा में करेगा, मशीनी भाषा में, ठीक है, मशीनी भाषा में करेगा उसको कंपाइल मतलब मतलब खोज। जब वो मिल जाएगा तो उसी मशीनी भाषा से वो रिजल्ट देगा, परंतु हमें वो मशीनी भाषा आती नहीं, जीरो एक की हमें नहीं आती, कोडिंग भाषा नहीं आती, तो फिर वही कंपाइलर सॉरी वही इंटरप्रेटर, वही असेंबलर जो हमारे अनुवादक होते हैं, ये असेंबलर, इंटरप्रेटर, कंपाइलर, ये तीन होते हैं, यही हमें क्या काम करेंगे, जिस लैंग्वेज में हमने पूछा है उसी लैंग्वेज में हमारा जवाब मिलेगा। ठीक है, तो इतना काम होता है अंदर। अब आप समझ गए होंगे कि क्या चीज़ें होती हैं, इससे बेसिक कुछ नहीं हो सकता। ठीक है भाई, तो ये चीज़ हो गई है, ये समझ लिया आपने। फिर होता है उच्च स्तरीय भाषा, क्योंकि और आगे पीढ़ी बढ़ी तो तृतीय पीढ़ी में जो है उच्च स्तरीय भाषा का आगमन हो गया था, और उच्च स्तरीय भाषा को हमने कई भागों में कन्वर्ट किया, जैसे एक ही भाषा हो गया आपकी बेसिक, फोर्ट्रान, पीएल और एल, एलगोल। ठीक है, ये कैसी है, वाणिज्य फॉर्मूला, यानी कि बीज गणित, बीज गणित और फॉर्मूला बेस्ड, फॉर्मूला बेस्ड, यानी कि हमें जैसे जैसा आगे हमने इसका टेक्नोलॉजी में प्रयोग किया तो बीजगणित के फॉर्मूला बनाने लगे। अब जितनी भी भाषा होती है बीजगणित में प्रयोग होती हैं, उनमें कौन सी होती है, बेसिक होती है, फोर्ट्रान होती है, पी एल वन होती है, एलगोल होती है। तो इनकी फुल फॉर्म लिख लो आप बेटा जरूर। तो देखिए बेसिक की होती है beginner are beginner beginner all purpose symbolic instruction code. क्या होती है, beginner all beginner all purpose, beginner all purpose symbol instruction code. Full form क्या होती है, beginner all purpose simple symbol instruction code, इसकी फुल फॉर्म ये होती है। फोर्ट्रान की क्या होती है, फोर से होती है फॉर्मूला, टेन से होती है ट्रांसलेशन, फॉर्मूला ट्रांसलेशन, यानी कि फोर से क्या होती है फॉर्मूला और टेन से क्या होती है ट्रांसलेशन। पी एल वन की फुल फॉर्म क्या होती है, इसे भी लिख लो। पी एल वन की क्या फुल फॉर्म होती है, P L one, P L one की फुल फॉर्म क्या होती है, programming, programming language one version one, programming language version one. ठीक है, एलगोल, एलगोल की क्या होती है, लॉजिकल लैंग्वेज, इसकी क्या होती है, लॉजिकल लैंग्वेज होती है जी। ठीक है, तो ये क्या होता है, बीजगणित फॉर्मूला होता है। कैसा होता है, बीजगणित फॉर्मूला। और ये किसमें कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार की जो है ये होती है हमारी, यानी एक होती है हमारी बेसिक, दूसरी होती है फोर्ट्रान, तीसरी होती है पी एल वन और चौथी क्या होती है ए एल मतलब एल्गोलिक। ठीक है, इनकी बेसिक हो चुकी है आपकी। अब हम दूसरे नंबर पर बात करते हैं, दूसरे नंबर पर बात करते हैं हम क्या है, देखिए दूसरी भाषा जो होती है हमारी कैसी होती है, बिजनेस डाटा प्रोसेस वाली होती है। कैसी होती है? बिजनेस डाटा प्रोसेस। कैसी होती है? बिजनेस डाटा डाटा प्रोसेस। ठीक है भाई, तो कौन सी होती है? बिजनेस डाटा प्रोसेस होती है। तो इसको भी अच्छे से समझ लेंगे। ये कौन सी होती है? कोबल होती है, पी आर पी जी होती है। ये तीन, ये दो, ये भी दो प्रकार की होती हैं, उच्च स्तरीय भाषा होती है। तो कोबोल का मतलब क्या होता है? Common business, common, common business, common business, ठीक है, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, ठीक है, ओरिएंटेड लैंग्वेज होती है, ठीक है। ये तो होगी हमारी कॉमन बिजनेस, ठीक है, common business language, oriented language, तो ये होती है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, इसकी फुल फॉर्म होती है, ठीक है। आरपीजी की फुल फॉर्म क्या होती है? Report programming generation, report programming generation, इसकी फुल फॉर्म ये होती है। इसे भी एंटर कर लेंगे अच्छे साथ, क्या होती है? Report programming language, sorry generation. तो ये दो भाषाओं की होगी। अब ये क्या होता है, देखो ये किसकी होती है? ये तो होती है हमारी उच्च स्तरीय भाषा जो होती है, किसका प्रयोग, इसका का प्रयोग होता है? बीजगणित फॉर्मूले में इसका प्रयोग होता है। इसका प्रयोग जो होता है बिजनेस डाटा चढ़ाने में प्रयोग होता है, ठीक है। कोबोल का प्रयोग जो होता है वो किसमें होता है? बिजनेस डाटा चढ़ाने में। एक सेकंड, ठीक है, किसमें प्रयोग होता है? बिजनेस डाटा चढ़ाने में इसका प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं तीसरी L I S P, L I P, इस, इसका देखो, इसका प्रयोग जो होता है ना, स्ट्रिंग ऑपरेशन जितने भी होते हैं, स्ट्रिंग्स ऑपरेशन, स्ट्रिंग ऑपरेशन जितने भी होते हैं उनके लिए प्रयोग किया जाता है इसका। स्ट्रिंग ऑपरेशन, जैसे कि हमने उरी, उरी स्ट्राइक पर हमने प्रयोग किया, तो जितने भी हमारे ऑपरेशन वगैरह होते हैं तो वो कोड बताते हैं, तो इसका जो प्रयोग होता है कोडिंग भाषा में होता है। किसमें होता है? स्ट्रिंग ऑपरेशन जितने भी होते हैं उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। तो एल I S P का मतलब क्या होता है? एल I S P का लिस्ट प्रोग्रामिंग, क्या होता है? लिस्ट प्रोग्रामिंग होता है। तो एल I S से लिस्ट हो गया, पी से हो गया प्रोग्रामिंग। प्रोलॉग से क्या हो गया? Programming in, programming in logic, programming in logic क्या होता है? प्रोग्रामिंग इन लॉजिक, ठीक है भाई, प्रोग्रामिंग इन लॉजिक इसका मतलब होता है प्रोलॉग का। तो देखो तीन भाषा, तीन प्रकार की हो गई हैं ये सारी भाषाएं, basic, sorry basic, Fortran, P L one, ALGOL, ये किसमें प्रयोग की जाती है? बीजगणित में। फिर COBOL, P S, R P G, ये बिजनेस डाटा प्रोसेस में प्रयोग की जाती हैं। एल I S P यानी कि लिस्ट प्रो, लिस्ट, अगर हम बात करें लिस्ट प्रोग्रामिंग और आपकी प्रोग्राम इन, प्रोग्राम इन जनरेशन या logic, sorry program in logic, इन दोनों का प्रयोग जो किया जाता है किसमें जाता है? स्ट्रिंग ऑपरेशन। जितने भी हमारे ऑपरेशन होते हैं उनका सैनिक, सेना के ऑपरेशन होते हैं, रो के ऑपरेशन होते हैं, जितने भी ऑपरेशन होते हैं उसमें प्रयोग किया था। अब बात आती है सी प्लस प्लस और जावा। सी प्लस प्लस और जावा ये ऑब्जेक्ट आधारित भाषा होती है। कैसी होती है? ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट आधारित भाषा होती है। कैसी होती है? ऑब्जेक्ट आधारित भाषा होती है भैया इसमें, ठीक है। एमबीए वाले इस भाषा का बहुत प्रयोग करते हैं, एमबीए वाले, ठीक है। किसका होता है? एमबीए वाले, बिजनेस में ही एमबीए वाले बहुत प्रयोग करते हैं ऑब्जेक्ट भाषा का, ठीक है। बात करते हैं आगे कोडू, MIT, ऐप इन्वेंटर, ये भाषा भी होती हैं। कोडू और MIT, ऐप इन्वेंटर भाषा, ठीक है। तो ये कौन सी भाषा होती है? ये होती है दृश्य प्रोग्रामिंग भाषा। कैसी होती है? दृश्य प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग भाषा। भैया कैसी होती है? दृश्य प्रोग्रामिंग भाषा होती है बेटा। इसमें क्या करा जाता है? इसमें चित्र, चित्र और आकृति का प्रयोग किया जाता है। इसमें बताने के लिए इसमें चित्र और आकृति का प्रयोग किया जाता है। तो ये तो, तो ही हमारी कंप्यूटर की लैंग्वेज, ये थी क्या थी हमारी कंप्यूटर की लैंग्वेज थी। इस बात को आप समझ लीजिए अच्छे से, ठीक है बेटा। इससे ज़्यादा इतने सिंपल तरीके से कोई नहीं बता सकता, ठीक है। आपको जो भी लग रहा है देख लीजिए, अगर स्क्रीनशॉट नहीं ले लो, इतना हम थोड़ा पानी वगैरह पी लेते हैं, फिर बताते हैं आगे की बात क्या है इससे आगे, ठीक है। आई थिंक आपको जो बात जो है समझ में आ गई होंगी। चलिए अब आगे बात करते हैं क्या है, आगे बात करते हैं कि इससे आगे भी क्लास, इससे आगे भी कंप्यूटर में क्या चीज़ है आपकी, ठीक है। चलिए टेंशन नहीं लेना है, सारी बात आपको बड़ी सिंपल तरीके से बताई जाएगी, बिल्कुल नो टेंशन, किसी बात की भी टेंशन नहीं करनी है आपको। अब देखिए कुछ होते हैं अनुवादक, भाषा के अनुवादक क्या होते हैं भैया? भाषा के अनुवादक, भाषा के अनुवादक होते हैं। और आज मैं आपको बिल्कुल माइंड में डाल दूंगा कि वो क्या होते हैं अनुवादक और कैसे काम करते हैं सब। बिल्कुल इससे हल्का कंप्यूटर आपने कहीं पढ़ा नहीं होगा, जितनी हल, हल्की सिंपल लैंग्वेज से आपको हम बता रहे हैं, बिल्कुल ऐसी लैंग्वेज बता रहे हैं कि जिससे कि आपको कभी रट्टा मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अनुवादक के रूप में जो होता है वो पहला क्या होता है? पहला जो होता है असेंबलर होता है। कौन सा होता है? पहला होता है असेंबलर। दूसरा जो होता है वो होता है कंपाइलर। दूसरा कौन सा होता है? कंपाइलर। तीसरा होता है इंटरप्रेटर। तीसरा कौन सा होता है? इंटरप्रेटर, ठीक है भाई, इंटरप्रेटर। अब देखिए ये तीन कंपाइलर क्या होते हैं? अनुवादक होते हैं। तीन जो होते हैं अनुवादक होते हैं, जो कंप्यूटर की उपयोगकर्ता से हेल्प कराते हैं और जो उपयोगकर्ता से कंप्यूटर की सहायता कराते हैं। जैसे कि हमने कोई भी चीज़ गूगल में एंटर करी है, गर्मी बहुत है भाई, तो जो भी चीज़ हम गूगल में एंटर करते हैं तो या कोई भी कंप्यूटर में हम निर्देश देते हैं या ऐसा मान के चलो कमांड देते हैं, तो कंप्यूटर हमारी सीधी कमांड को नहीं पकड़ पाता है, हमारी किसी भी कमांड को नहीं पकड़ पाता। क्या करते हैं, हमारे कंप्यूटर की लैंग्वेज को समझने के लिए मदद करते हैं। तो देखिए वो कौन कौन से हैं। हम सबसे पहले बात करेंगे असेंबलर की, दूसरी बात करेंगे कंपाइलर की, और तीसरी इंटरप्रेटर की। तो असेंबलर का काम क्या होता है? देखिए असेंबलर का काम जो होता है वो होता है आपका असेंबली भाषा को, असेंबली भाषा को, असेंबली भाषा को किस भाषा बनाना, मशीनी भाषा में, मशीनी भाषा में बताना होता है। यानी क्या होता है, मशीनी भाषा में करना होता है। क्योंकि जो भी हम कंप्यूटर गूगल में प्रयोग करते हैं, जैसे मान के चलिए फ़ोन है, अब मैं इसमें कोई भी चीज़ एंटर कर रहा हूँ, मान लीजिए मैंने कोई भी चीज़ एंटर करी इस फ़ोन में, अब मैं जो भी चीज़ इसमें एंटर करूँगा तो वो गूगल जो है वो जब तक हमें, जो भी हमारा ट्रांसलेटर कौन असेंबलर, अगर मैं इसमें कीबोर्ड दबाऊँगा गूगल में कुछ भी लिखूँगा तो वो क्या है, मोबाइल जो उसे समझेगा वो किस तरीके से समझेगा, वो पहले उसको असेंबलर भाषा को, संकेतों को और आपकी जो चिन्ह होंगे उनको किस में करेगा, मशीनी भाषा में। कंप्यूटर जब बताएगा, और मशीनी भाषा को क्या करेगी हमको फिर बाद में वो मशीनी भाषा जो है, वो मशीनी भाषा क्या, हमारी जो मशीनी भाषा होगी वो फिर किसमें होगी, ये निम्न स्तरीय भाषा होगी। तो इसके बाद में निम्न स्तरीय भाषा को किस भाषा में करेंगे, उच्च स्तरीय भाषा में। तो देखिए इसका मतलब क्या होता है, निम्न स्तरीय स्तरीय भाषा को किसमें कन्वर्ट करता है, उच्च स्तरीय भाषा में, उच्च स्तरीय उच्च स्तरीय भाषा में, स्तरीय भाषा में ये चेंज करके देगा। जो भी कंप्यूटर ने पकड़ा होगा उसको क्या करेगा, निम्न स्तरीय भाषा, मशीनी भाषा निम्न होती है, उसको फिर जिस चीज़ में हमने मांगा, जिस भाषा में, उसी भाषा भाषा में हमें लौटा कर जवाब देगा, उसी भाषा में हमें लौटा कर देगा उच्च स्तरीय वाला, ठीक है। उसके बाद में पता चला कि हमने उच्च स्तरीय में कोई संकेत मांगे हैं, तो उच्च स्तरीय उच्च स्तरीय भाषा को हमें फिर किसमें जाना है, निम्न स्तरीय में। तो निम्न स्तरीय निम्न स्तरीय भाषा में मान लीजिए हमने अभी तो ये था निम्न स्तरीय भाषा ही थी, तो निम्न से निम्न में जा रहे थे। अब क्या पता हमने कोई संकेत मांगे हो उच्च स्तरीय भाषा से, तो कंप्यूटर किसमें करेगा, निम्न स्तरीय भाषा में करेगा, ठीक है। तो ये तरीका होता है हमारे पास, ये तीन प्रकार के तरीके हमारे पास होते हैं। इसको जल्दी से स्क्रीन शॉट लो इसका जल्दी से आप, ठीक है। मैं देख लेता हूँ जरा क्लास ठीक चल रही है, क्योंकि गर्मी बहुत हो रही है, कई बार कंप्यूटर लैपटॉप सॉरी कैमरा जो है हीट हो जाता है, ठीक है भाई। लंबी क्लास इसलिए नहीं हो पाती ज़्यादा, कल भी पच्चीस मिनट की क्लास रह गई थी, आज भी जो है क्लास ज़्यादा लंबी होने की नहीं, मुझे ऐसा लग रहा है। तो असेंबलर जो है वो क्या काम करता है, असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है, ठीक है। कंपाइलर जो करता है, कंपाइलर का काम करता है उच्च स्तरीय भाषा को निम्न स्तरीय भाषा में कन्वर्ट करता है। और इंटरप्रेटर जो काम करता है वो किस चीज़ में करता है, निम्न स्तरीय भाषा को उच्च स्तरीय भाषा में कन्वर्ट करता है। तो ये बात हो गई हमारी, इसको समझ लीजिए। अब हम बात करते हैं किसमें, अब हम बात करते हैं कंप्यूटर की संरचना। हम बात करते हैं कंप्यूटर की संरचना में, ठीक है। उससे पहले आपको जो है ना कुछ फुल फॉर्म लिख लेनी है, उससे पहले कुछ फुल फॉर्म लिखनी है, जैसे कि आपका एक आ जाएगा C P U, C P U, तो इसकी फुल फॉर्म लिखो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। क्या लिखनी है आपको इसकी full form, central processing unit, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। दूसरी आप लिखो एच टी एम एल, इसकी फुल फॉर्म लिखो एच टी एम एल की, hyper text transfer, hyper text, hyper text markup language. क्या होती है इसकी, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। इसकी फुल फॉर्म लिखो एच टी टी पी, इसकी फुल फॉर्म लिखो hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol. फिर इसकी होती है एक आपकी जी G P S, G P S, इसकी फुल फॉर्म लिखो global position system, positioning system, global positioning system. एक फिर आपकी होती है, एक आपकी होती है U R L, uniform resource locator. क्या होती है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर।
ठीक है, यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ये आपको सबको पता होगा, W W W world wide web, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है। तो इनके बारे में आपको थोड़ा सा लिख लेना है, यानी कि हम सी पी यू की क्या लिखेंगे, सी पी यू की क्या लिखेंगे, central processing unit, H T M L की क्या लिखेंगे, hyper text transfer protocol, hyper text markup language, H T T P की क्या लिखेंगे, hyper text transfer protocol, G P S की क्या पढ़ेंगे, ग्लोबिंग पोजिशनिंग सिस्टम, ठीक है, यू आर एल की क्या पढ़ेंगे, uniform resource locator, W W F W W W W W की क्या पढ़ेंगे, वर्ल्ड वाइड वेब। इसके बाद में आपको लिखना है, आपको लिखना है A L U, A L U arithmetic logical unit, क्या लिखना है, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, ठीक है। फिर लिखना है सी यू, क्या लिखना है, सी यू, इसे हम कहते हैं सेंट्रल यूनिट, क्या कहते हैं, सेंट्रल यूनिट, क्या कहते हैं, सेंट्रल यूनिट। तीसरा एक हमारा जो होता है, एक होता है एम यू, क्या होता है, मेमोरी यूनिट, इसे क्या कहते हैं, मेमोरी यूनिट, ठीक है। तो इस तरीके से जो है दो चार आप यहाँ से याद कर लो इसकी, ठीक है, दो दो चार यहाँ से याद कर लो, ज़्यादा टेंशन वाली बात होगी नहीं आपको, इतना तो याद कर ही लोगे, ठीक है भाई, इतना याद कर लोगे नहीं कर लोगे यहाँ पर बताओ, जल्दी जल्दी बताओ, इतना याद कर लोगे, ठीक है। क्योंकि ऐसा होता है ना कि जब तक हम इसको तैयार सही से करेंगे नहीं, जब तक काम करने वाला है नहीं, जब तक हमारा काम होने वाला है नहीं। एक आती है आपकी जी यू आई, मैं इसलिए हट रहा हूँ आपको कि देखना पड़ता है कि आपका कैमरा ठीक चल रहा है, क्योंकि कल भी वीडियो बीच में कट गया था। तो G U I graphical user interface क्या होता है, जी यू आई क्या होता है भैया, एक और लिख लो यहाँ पर लिखना चाहो तो जी यू आई, इसका मतलब क्या होता है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। कई बार इनकी भी फुल फॉर्म पूछी जाती है, ठीक है भाई, इनकी फुल फॉर्म पूछी जाती है, इसको जल्दी से नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, या तो कैसे भी करो, जैसे तुम्हारी मर्जी करें, ठीक है। इसके बाद में हम बताते हैं कंप्यूटर की संरचना क्या होती है, कंप्यूटर की संरचना क्या होती है, इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, कंप्यूटर की संरचना, गर्मी तो बहुत है भैया आज, ठीक है। तो कंप्यूटर की संरचना देखो क्या है, कंप्यूटर की संरचना, कंप्यूटर की संरचना ऐसा होती है। कंप्यूटर की संरचना देखो, ये हम इसे तीन भागों में कन्वर्ट करने वाले हैं, तीन भागों में कन्वर्ट करने वाले हैं। ये देखिए, इसे कहते हैं computer, computer unit, computer memory, computer memory, computer memory, ठीक है, एक ही हो गई हमारी। दूसरी होती है हमारी सीपीयू, सीपीयू एक ही होती है हमारी। तीसरी क्या होती है हमारी इनपुट और आउटपुट, आउटपुट एक ही होती है हमारी। तो तीन कंडीशन होती है हमारी कंप्यूटर की संरचना में, ठीक है, तीन कंडीशन होती है हमारी कंप्यूटर की संरचना में, देख लो इसका, ठीक है भाई। इनपुट आउटपुट का मतलब क्या होता है, जैसे कि हमने यहाँ पर इनपुट थोड़ा इधर लिख लेते हैं, हम यहाँ पर क्या करते हैं, इनपुट करते हैं, कोई भी मैंने डाटा दिया, ठीक है, वो किस में गया, प्रोसेसिंग में गया, प्रोसेसिंग के बाद में किस में गया, या तो ऐसे लिख लीजिए, ठीक है, स्टोरेज, स्टोरेज इतना करने के बाद में फिर किसमें आया, आउटपुट में गया। कहाँ पर गया, आउटपुट में। तो आप इस बात को समझिए पहले तो क्या होता है, ये जो मेरा माइक है, ये जो माइक है, मैं इसमें जो बोल रहा हूँ वो क्या है, हमारा इनपुट है। मेरा जो माइक्रोफोन है वो ये क्या है, इनपुट है। आप जो सुन रहे हो वो क्या है, आउटपुट है। तो माइक की आवाज़ जितनी भी गई है वो कहाँ गई है, प्रोसेसर में गई है, प्रोसेसर के बाद में स्टोरेज यानी मेमोरी में गई है, उसके बाद ये आउटपुट हो रही है। तो ये जो काम करता है, एक होता है इनपुट आउटपुट, ये वाली कंडीशन। फिर सीपीयू के जो होते हैं ना, तीन घटक होते हैं। एक होता है हमारा A L U, A L U, एक होता है हमारा सी यू, एक हमारा होता है आपका एम यू, एम यू, ये ये होते हैं। एक होता है ए एल यू, एक होता है सी यू और एक होता है एम यू, जिसे मेमोरी यूनिट कहते हैं। ठीक है भाई, हीट होगा कई बार हमारा कैमरा बंद हो जाता है, इसलिए बार बार देखना पड़ता है। ठीक है भाई, तो देखिए क्या है, आप इसमें समझ लीजिए इसको क्या कहते हैं। ए एल यू होता है, पहले इसकी बात करते हैं। एम एम इसकी जो गति मापी जाती है वो किसमें मापी जाती है, I M sorry M I P S में, यानी कि मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड में मापी जाती है सीपीयू की गति। ये भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई कंप्यूटर की जो गति होती है वो किस चीज़ में मापी जाती है, मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड में मापी जाती है। ठीक है, ए एल यू काम क्या करता है, गणितीय क्रियाओं का, गणितीय क्रियाओं का और तार्किक तार तर्क ये देखता है। ये सी यू का काम करता है, सी यू सी यू का काम करता है मेमोरी से निर्देशों को डिकोडिट करता है। क्या करता है, मेमोरी से, मेमोरी से निर्देशों को, निर्देशों को क्या करता है, डिकोडिट करता है, डिकोडिट या डिकोड करता है। क्या करता है भैया, डिकोड करता है। और ये क्या होता है, ये अस्थायी होता है। क्या होता है, अस्थायी स्टोरेज होता है, अस्थायी स्टोरेज, अस्थायी स्टोरेज होता है जो हमारे प्रोसेसर से पहले जाने से पहले डाटा को संग्रहित करता है। प्रोसेसर से जाने से पहले डाटा को क्या करता है, संग्रहित करता है। और नया डाटा, नया डाटा एंटर होने पर पुराना डाटा जो होता है, पुराना डाटा जो है स्वतः ही समाप्त हो जाता है। इसमें पुराना डाटा जो होता है स्वतः ही समाप्त हो जाता है। इतनी बात यहाँ से याद करनी है। कंप्यूटर मेमोरी जो होती है वो कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की। एक तो होती है हमारी प्राथमिक, प्राथमिक मेमोरी, प्राथमिक मेमोरी होती है। एक हमारी होती है द्वितीय, द्वितीय मेमोरी। कैसी होती है, द्वितीय मेमोरी होती है भैया। तो ये दो प्रकार की होती है, एक होती है प्राथमिक, एक होती है द्वितीय। इसको जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो आप, इसको जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, फिर समझाता हूँ और भी। ठीक है, जल्दी से इसके स्क्रीनशॉट लो। हो गया। तो देखिए इनपुट आउटपुट डिवाइस हम बताएंगे, परंतु अभी इतने से काम चलाओ, क्योंकि हम पहले इसको समझा देते हैं क्या होता है। कंप्यूटर संरचना होती है इनपुट आउटपुट, और ये क्या होता है, इनपुट हमारे द्वारा निर्देश होता है, व्यवस्थित डाटा प्रोसेस होता है, स्टोरेज होता है, फिर आउटपुट में कन्वर्ट हो जाता है। सीपीयू के तीन घटक होते हैं, एल यू, सी यू और एम यू. एम यू होता है मेमोरी यूनिट, ठीक है, सी यू ए एल यू होता है अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, सी यू होता है कंट्रोल यूनिट, ठीक है। तो गणितीय क्रियाओं को तर्क शक्ति को क्या करता है, ए एल यू. सी यू करता है मेमोरी से निर्देशों को डिकोड करता है। एम यू क्या करता है, स्थायी स्टोरेज को नए डाटा के रूप में कन्वर्ट करता है, परंतु जैसे ही नया डाटा कोई एंटर होता है तो पुराना डाटा जो है अपने आप डिलीट हो जाता है। कंप्यूटर की मेमोरी होती है दो प्रकार की होती है, प्राइमरी मेमोरी होती है होती है एक द्वितीय मेमोरी होती है। ठीक है भाई दोस्तों, तो अब हम आप जो बात करने वाले हैं वो मेमोरी के ऊपर बात करने वाले हैं, कंप्यूटर की मेमोरी के ऊपर बात।
चलिए अब देखते हैं कि मेमोरी, कंप्यूटर की मेमोरी क्या होती है। और देखिए कंप्यूटर की मेमोरी को मैंने आपको दर्शा दिया है। कंप्यूटर मेमोरी कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की होती हैं, ठीक है। एक होता है प्राथमिक मेमोरी। प्राथमिक मेमोरी को हम मुख्य मेमोरी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मुख्य मेमोरी भी कहते हैं, ठीक है। मुख्य मेमोरी भी प्रोसेसिंग से पहले, प्रोसेसिंग से पहले, प्रोसेसिंग से पहले डाटा इसमें स्टोर होता है। प्रोसेसिंग से पहले इसमें डाटा स्टोर होता है। तो देखिए ये होती है दो प्रकार की, एक तो वोलेटाइल होती है, एक नॉन वोलेटाइल होती है, ठीक है। एक क्या होती है? वोलेटाइल होती है और एक होती है नॉन वोलेटाइल, ठीक है। तो जो रैम होती है वो क्या सी होती है? वो होती है आपकी वोलेटाइल, यानी कि रैम अस्थाई। क्या कहते हैं इसको? अस्थाई, अस्थाई, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? Read only, read oriented, sorry read oriented memory, ठीक है। क्या होता है इसका फुल फॉर्म जो होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी। रैम का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है भैया। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये तीन प्रकार की होती है, एक तो रजिस्टर्ड्स होती है, एक कैश होती है, कैश होती है, इसमें एक दो तीन कैश होते हैं, ठीक है। रैम को कितने भागों में बांटा गया है, यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी को कितने भागों में बांटा गया है? देखिए एस रैम आपका, ठीक है, उसके बाद में डी रैम, फिर S D RAM, E D RAM, E D R, ठीक है, फ्लैश रैम। तो ये तो होते हैं हमारे रैम के सारे भाग। यानी कि वोलेटाइल में अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा निम्न से कौन सी वोलेटाइल मेमोरी है और कौन सी नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, तो अक्सर यहाँ तक क्वेश्चन आता है, इसलिए इसको अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। तो रजिस्टर्ड होता है एक, एक कैश मेमोरी होता है, एक होता है रैम आपका, ठीक है। तो इसमें क्या होता है? S RAM, D RAM, S D RAM, E D RAM और ई डी आर और फ्लैश रैम, ये सब कैसी होती है? वोलेटाइल मेमोरी होती है, ठीक है। नॉन वोलेटाइल की होती होती है रोम होती है। ये कौन सी होती है? रोम। क्या होती है? रीड ओनली मेमोरी। इसे पढ़ा जा सकता है। क्या हो सकता है? इसे केवल पढ़ सकते हैं, इसे क्या कर सकते हैं? पढ़ सकते हैं रोम। ये रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या होता है, या इसे ऐसे बोलते हैं रीड रीड ओनली मेमोरी। इसे क्या कर सकते हैं? रीड ओनली मेमोरी भी कह देते हैं हम, मगर हमारे लिए सही जो होता है वो रीड होता है, क्योंकि इससे याद का राज याद रह जाता है, पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। तो क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी। तो इसके कितने भाग होते हैं? प्रोम होता है, P R O M, E P E E P ROM होता है और एक ई ई प्रोम होता है, यानी कि प्रोम, ई पी रोम और ई ई प्रोम, ये तीन प्रकार की होती है। ये कैसी होती है? नॉन वोलेटाइल। आप इसको याद रखो, वोलेटाइल याद रखो या नॉन वोलेटाइल, आपको आपकी मर्जी है, ठीक है। अब बात करते हैं द्वितीय मेमोरी क्या होती है हमारी। बेटा द्वितीय मेमोरी क्या होती है? सहायक मेमोरी भी होती है, इसे क्या कहते हैं हम? सहायक मेमोरी। क्या कहते हैं इसको? सहायक मेमोरी कहते हैं, ठीक है। स्थायी मेमोरी इसी को कहते हैं। क्या कहते हैं? स्थायी मेमोरी इसी को कहते हैं, स्थायी मेमोरी इसी को कहते हैं, ठीक है। अत्यधिक डाटा स्टोर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, अत्यधिक डाटा स्टोर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है द्वितीय मेमोरी का। और इसे कंप्यूटर बंद करने के बाद भी, इसे कंप्यूटर बंद करने के बाद भी रख सकते हैं, यानी कंप्यूटर बंद करने के बाद भी ये पढ़ा जा सकता है या रह सकता है, इसको दिमाग में रखो, ठीक है। ये कंप्यूटर बंद होने के बाद भी जो है रह सकती है या स्थायी तौर पर यहाँ पर बनी रह सकती है। तो देखिए ये क्या होती है, ये भी दो प्रकार की होती है, एक तो मैग्नेटिक होती है, एक ऑप्टिकल होती है। एक होती है मैग्नेटिक मैग्नेटिक और दूसरी कौन सी होती है, ऑप्टिकल होती है। तो देखिए टैप जो होती है मैग्नेटिकल होती है, एच डी होता है मैग्नेटिकल, जिप डिस्क जो होती है ये भी मैग्नेटिकल होती है, एफ डी डी जो होती है ये भी मैग्नेटिक होती है। जबकि ऑप्टिकल कौन सी होती है, जो बाहर से लगाई जाती हैं, ऑप्टिकल जो बाहर वाली होती हैं, C D ROM, C D R, C D R W, ऐसे D B D ROM, D B R, D B D R और डी बी डी रोम, ठीक है। तो ये सब इस प्रकार की मेमोरी होती है, स्थायी मेमोरी और द्वितीय मेमोरी। इनको आप अच्छे से देख लेना, अच्छे तरीके से कर लेना कवर इसको, ऐसा ना हो कि आपके दिमाग से चीज़ें निकल जाएं और क्वेश्चन बहुत टफ बन जाए, ठीक है दोस्तों। तो कल जो हम बात करने वाले, कल बात करेंगे यानी कि मेमोरी का मापक। मेमोरी का मापक क्या होता है, एक बिट में कितने, चार निब्बल का एक बिट होता है, एक बिट का कितने, मतलब एक बिट में कितने बाइट होते हैं, फिर के बी, एम बी, ठीक है, जी बी, ठीक है, आपकी टी बी, तो सारी की हम जो है बात करेंगे उसकी भी। और कल बात करने वाले हैं एक चीज़ की और बहुत इंपॉर्टेंट, इनपुट आउटपुट, ठीक है। इनपुट आउटपुट के बाद में हम बात करने वाले हैं बाइनरी सिस्टम की, कि बाइनरी से किस तरीके से करते हैं, एकदम ट्रिक धांसू के साथ, ठीक है। ये चार पाँच क्लास से देख लो आप, और फिर मैं बताता हूँ आपको कि कैसे आपका एग्जाम ना निकले। देखो हंड्रेड परसेंट एग्जाम निकलेगा भाई आपका, हंड्रेड परसेंट एग्जाम, ठीक है। आपके पाँच नंबर पाँच के पाँच मिल जाएंगे, टेंशन ना लो आप इसमें, ठीक है। परंतु आपको सारी क्लासें फॉलो करनी पड़ेगी। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नई क्लास के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। गर्मी बहुत है, आप भी अपना ध्यान रखो।